एक समय की बात है, एक गांव में एक छोटा सा लड़का नामकरण रहता था। वह बहुत ही मेहनती और जिद्दी लड़का था। उसके माता-पिता बहुत गरीब थे और केवल अपनी मेहनत से ही उन्हें पालन पोषण कर पाते थे। नामकरण के जीवन का सपना था कि उसके पास एक खुद का घर हो और उसके पास अपनी दुकान हो। वह बहुत मेहनत करने को तैयार था और हर रोज सुबह बहुत जल्दी उठकर अपनी किताबें लेकर अपने माता-पिता की मदद करता था। एक दिन नामकरण ने अपने गांव के नजदीकी शहर में नई नौकरी प्राप्त की। वह एक छोटी सी दुकान में बिक्री आदि का काम करने के लिए चुना गया। पहले दिन नामकरण को बहुत ही कम पैसे मिले। इसके बावजूद वह खुश था क्योंकि उसे पता था कि मेहनत और समय के साथ उसकी स्थिति बदलेगी। वह रोज सुबह उठता, मेहनत करता और रात में घर लौटता। धीरे धीरे उसकी दुकान की बिक्री बढ़ती गई और उसकी मेहनत उसे धन के साथ सफलता भी लाई। ये सुखद अवस्था नामकरण के जीवन को बदलकर रख दी। उसने अपने माता-पिता के लिए एक अलग से घर खरीदा और अपनी माता-पिता की सभी जरूरतों को पूरा करने लगा। समय बीतते बीतते नामकरण एक अच्छे और सफल व्यापारी बन गया। लोग उसे आदर और सम्मान से देखने लगे थे, लेकिन नामकरण कभी अपनी मेहनत और माता-पिता के प्रेम को भूल नहीं पाया। उसकी मेहनत और सफलता की कहानी सुनकर अन्य लोग भी प्रेरित हुए और उन्होंने भी अपनी मेहनत और संघर्ष को ताकत दी। इस कहानी से हमें यही सीख मिलती है कि मेहनत और समय के साथ हमारी स्थिति बदल जाती है। यदि हम मेहनत करें, समय के साथ धीरे धीरे हमारी सफलता और सुख मिलेगा। हमेशा मेहनत करने का महत्व समझें और अपने लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए पूरी मेहनत करें।